हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आइडिया वाली आइडिया ऑफ भारत वाली ये सीरीज अब बिल्कुल अंतिम दौर में है। लास्ट दो लेक्चर मात्र और बचे हैं, है ना। जैसा कि मैंने आप लोगों से बोला था कि 30 लेक्चर के अंदर अंदर जो है ये सेशन हमारा पूरी तरह से कवर हो जाएगा और चूंकि इसमें टोटल अब 27 लेक्चर ही मात्र होंगे। आज हम इस पर 25वां लेक्चर लेने जा रहे हैं। इससे पहले 24 लेक्चर हमारे आइडिया ऑफ भारत में chapter wise topic wise topic हो चुके हैं, ठीक है ना। और आज का हमारा टॉपिक होगा, टॉपिक 25वां आज का टॉपिक होगा वन, भूमि और कृषि को लेकर के प्राचीन भारत में किस प्रकार की अवधारणाएं थी, उस पर हम चर्चा करेंगे। और चूंकि दोस्तों आइडिया ऑफ भारत वाली जो सीरीज रही है इसमें हमने प्राचीन भारत की ही कंप्लीटली संस्कृति और सभ्यता पर ही डिस्कस किया है। उसी के अंतर्गत हम ये देखेंगे आज की उस समय में अर्थात प्राचीन भारत में भूमि को लेकर के क्या अवधारणाएं थी, क्या विचार थे, वन को लेकर के क्या अवधारणाएं, क्या विचार और क्या व्यवस्थाएं थी, उसी प्रकार से कृषि संबंधित क्या व्यवस्थाएं जो है उस समय अपनाई जाती थी, उस सब पर जो है हम आज पूरे विस्तार से डिस्कस करने वाले हैं। आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज के सीरीज को। और जी हाँ, अगर कोई नए स्टूडेंट बिल्कुल लास्ट में आकर के भी अगर ज्वाइन कर रहे हैं तो मैं इनको फिर से रिपीट कर दूं कि ये सीरीज अब हमारी पूरी तरह कंप्लीट हो चुकी है। यूट्यूब पर ही दोस्तों मैंने इस सब्जेक्ट को कंप्लीट पढ़ाया है और सिर्फ इस सब्जेक्ट को ही नहीं बल्कि बीए के ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्टों को मैं पूरे विस्तार से पढ़ा रहा हूं, जहां पर चैप्टर वाइज चैप्टर अर्थात कि टॉपिक वाइज टॉपिक आपको प्रोवाइड कर रहा हूं प्रत्येक लेक्चर और लेक्चर नोट्स के साथ में, है ना। जो है लेक्चर भी आपके समझने के लिए, आपकी समझ बेहतर करने के लिए और नोट्स ताकि आप एग्जाम के टाइम पे बेहतर तरीके से रिवीजन, कम समय में बेहतर रिवीजन लगा करके और बेहतर नंबरों को प्राप्त कर सके। क्लियर है? आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। और आज के सेशन में जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि दोस्तों बिल्कुल लास्ट में चल रहा है हमारा ये सेशन। इसमें हमारे दो एक टॉपिक यूनिट फाइव के अंदर एक टॉपिक पर हम डिस्कस कर चुके हैं भारतीय आर्थिक विचारों पर, और आज सेकंड टॉपिक पर आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इसी प्रकार से दो टॉपिक मात्र इसमें शेष बचे हैं जो कल और परसों में, अर्थात कि जो है दोस्तों लगभग ये मान लीजिए कि आज छह तारीख है, माफ कीजिएगा सात है, तो सात से आठ और नौ तारीख को जो है आपका ये सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद समझेंगे कि कौन सा सब्जेक्ट इसके स्थान पर अर्थात कि नौ बजे हम स्टार्ट करें। जैसा आप लोग कमेंट करके बताएंगे मुझे उस प्रकार से ही और उसी सब्जेक्ट को जो है हम इस नौ बजे के टाइम पर फिक्स कर देंगे और वो कंटिन्यू चलता रहेगा। क्लियर है? अन्यथा फिर हमें खुद डिसीजन लेना पड़ेगा कौन सा सब्जेक्ट लेकर आना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। सारांश जान लेते हैं क्या क्या पढ़ने वाले हैं। बेसिकली तो दोस्तों हमें तीन विशेष अवधारणाओं पर बात करनी है, भूमि संबंधी अवधारणा, वन संबंधी अवधारणा और कृषि संबंधी अवधारणा। उसी प्रकार से तीनों कंसेप्ट आपके सामने है। तीनों पर दोस्तों हम स्टोरी की तरह, कहानी की तरह बात करेंगे, कोई पॉइंट नहीं होंगे, कोई झंझट नहीं होगी, सिर्फ कहानी की तरह मात्र इसको पढ़ते हुए आगे समझेंगे, जैसा कि हमने इससे पहले वाले सेशन में किया था, आर्थिक विचारों वाले सेशन में। क्लियर है? आइए शुरू करते हैं इसका डिस्कशन। सबसे पहले हम बात करेंगे पॉइंट नंबर एक पर भूमि संबंधी प्राचीन अवधारणा पर, कि प्राचीन भारत में भूमि के संबंध में किस प्रकार की अवधारणाएं व्याप्त थी। क्लियर है? आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि भारतीय संस्कृति में भूमि को माता का दर्जा दिया जाता है, है ना। आप सभी को अच्छे से पता है कि भारतीय संस्कृति में एक पूरे विश्व में एकमात्र ऐसा देश है भारत, जहां पर भूमि को अर्थात की जमीन को माता का दर्जा दिया जाता है। मनुस्मृति के एक श्लोक में कहा भी गया है, कहा गया है, ध्यान दीजिएगा, मनुस्मृति के एक श्लोक में कहा गया है कि राजा भूमिगत दफन किए गए खजानों का मालिक होता है। क्यों? क्योंकि वह जमीन का मालिक होता है। अर्थात ये कि मनुस्मृति में यह कहा गया है कि जमीन का मालिक कौन होगा? राजा होगा। ध्यान से सुनते चलिएगा, स्टेप बाय स्टेप में बताने वाला हूं इसमें ना। तो मनुस्मृति में एक कहीं एक श्लोक के माध्यम से यह कहा गया है, ध्यान दीजिएगा, एक श्लोक के माध्यम से कहा गया है कि राजा भूमि का मालिक होता है, जमीन का मालिक होता है। इससे यह पता चलता है कि सभी जमीनें राज्य की, जो जो चाहे वो कृषि योग्य जमीन हो या रहने योग्य जमीन हो, किसी प्रकार की जमीन हो, प्रत्येक जमीन जो है, सभी जमीन राज्य के पास में हुआ करती थी। इसी प्रकार से डियोडोरस, डियोडोरस एक दार्शनिक रहे और उन्होंने अपने चिंतन में कहा है कि भारत में राज्य की संपत्ति है, भारत में भूमि राज्य की संपत्ति। क्या कहा है कि भारत में भूमि जो है, जो जमीन है, वो राज्य की संपत्ति है, अर्थात कि राजा उसका मालिक है और किसी भी निजी व्यक्ति को उसकी अनुमति नहीं है। ध्यान दीजिएगा, मनुस्मृति का एक श्लोक भी यही बात करता है। वहीं डियोडोरस ने भी भारतीय चिंतन में, अपने चिंतन में भारतीय भूमि के बारे में कहा है कि भारत में जो भूमि है उसमें उसका जो राजा है, उसका जो मालिक है, उसे राज्य को माना जाता है, राजा को माना जाता है। निजी व्यक्ति को भूमि रखने का कोई अधिकार नहीं है। लेकिन वहीं वहीं अगर हम कुछ और अन्य विद्वानों को देखें और मनुस्मृति के ही अन्य श्लोकों को देखें तो वहां पर हमें कुछ ऐसे प्रमाण भी मिलते हैं जहां पर यह जानने को जानने को मिलता है, ये जानकारी प्राप्त होती है कि भूमि पर निजी स्वामित्व भी था, अर्थात कि भूमि राज्य के अलावा लो, निजी लोगों के पास भी हुआ करती थी, निजी स्वामित्व में भी भूमि हुआ करती थी। क्लियर है? इसी प्रकार से दोस्तों पूर्व मीमांसा में कहा गया है, पूर्व मीमांसा में कहा गया है कि एक राजा निजी व्यक्तियों की भूमि का निपटान नहीं कर सकता, निपटान नहीं कर सकता। इसका मतलब यह हुआ कि जब राजा महाराजा पहले यज्ञ किया करते थे और यज्ञ के बाद में एक मोटा सा दान दिया करते थे उन ब्राह्मणों को।
तो दान के रूप में वो भूमि नहीं दे सकते हैं या संपूर्ण भूमि नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि कंप्लीटली जो पूरी भूमि होती है राज्य की, उस पूरी भूमि पर राजा का अधिकार नहीं होता है। इस कारण से पूर्व मीमांसा में यही बात दोहराई गई है कि राजा निजी व्यक्तियों की भूमि को दान नहीं कर सकता, संपूर्ण भूमि, उसके राज्य की संपूर्ण भूमि दान नहीं कर सकता, अर्थात कि निजी लोगों की भूमि को दान नहीं कर सकता। हाँ, जो राज्य क्षेत्र में है भूमि, जो राज्य की भूमि है, जो राजा के पास भूमि है, वह उसको जरूर दान कर सकता है, लेकिन निजी व्यक्तियों के स्वामित्व वाली भूमि को दान नहीं कर सकता। तो एक पॉइंट यहां से पकड़ लीजिएगा आप लोग कि पूर्व मीमांसा में, पूर्व मीमांसा में निजी स्वामित्व वाली भूमि की चर्चा की गई है। क्लियर है यहां तक का? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से नारद बताते हैं, नारद भी बताते हैं कि अगर राजा मकान और जमीनों के स्वामित्व और कब्जे में दखल देने लगे, अगर राजा मकान और जमीनों के स्वामित्व में, मतलब मालिकाना हक में अगर राजा जो है दखल देने लगे, तो समझ जाइए कि वो राजा बहुत ही जिज्ञासु है, बहुत ही जिज्ञासु है, अर्थात कि सब कुछ वो अपना बनाना चाहता है। और अगर ऐसा हुआ तो परिणाम स्वरूप पूरे राज्य में अराजकता फैल जाएगी। क्या कहा था नारद ने, ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से तो नारद के कथन में भी, नारद के कथन में भी राज्य की और जो है निजी भूमि दोनों का उल्लेख देखने को मिलता है या इसकी जानकारी मिलती है। क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं। अरस्तु सूत्र में, अरस्तु सूत्र में जो कि अरस्तु द्वारा लिखित है, अरस्तु सूत्र में मुकुट भूमि और निजी भूमि के बीच एक अंतर, स्पष्ट अंतर बताया गया है। मुकुट भूमि मतलब कि राज्य की भूमि, मुकुट मतलब है ना शासक, शासक की भूमि अर्थात राज्य की भूमि। तो राजा की भूमि और निजी भूमि दोनों में एक अंतर बताया गया है अरस्तु शास्त्र में। तो यहां पर आप पूर्व मीमांसा की तरह और नारद के कथन की तरह ही अरस्तु शास्त्र को भी ले सकते हैं, जो राजा की भूमि के साथ ही साथ में निजी भूमि की भी बात करता है। इसी प्रकार से जातक की कहानियों में से एक कहानी में यह भी देखने को मिला है कि एक राजा ने अपनी मालकिन से यह कहा कि वह उसे अपना राज्य नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि वह उसका मालिक नहीं है। कहां पर? जातक की जो कहानियां हैं उनमें से एक कहानी है, मुझे नहीं पता कौन सी कहानी है, बट एक कहानी है ऐसी जिसमें एक राजा अपनी मालकिन से कहता है कि मैं राज्य आपको नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि राज्य मैं राज्य का मालिक नहीं हूं, मैं सिर्फ राज्य का संचालक हूं। क्लियर है? तो भूमि के निजी स्वामित्व का विचार ऋग्वैदिक काल के रूप में मौजूद है। ध्यान देना दोस्तों यहां पर, है ना। तो इन सब विचारों के माध्यम से, चाहे वो पूर्व मीमांसा का विचार हो, चाहे वो नारद का कथन हो, अरस्तु शास्त्र हो या जातक की कहानियां हो, प्रत्येक से हमें यह देखने को मिलता है कि राज्य का, राज्य का स्वामित्व होने के साथ ही साथ में भूमि पर जो है निजी स्वामित्व भी हुआ करता था। और ये ऋग्वैदिक कालीन से ये परंपरा चली आ रही है। कहां से? ऋग्वैदिक काल से।
क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो प्राचीन साहित्य में भूमि के स्वामित्व के बारे में इतने विविध संदर्भ मिलते हैं, है ना। अब कंक्लूजन पर आ रहे हैं हम यहाँ पर। तो प्राचीन साहित्य की दोस्तों अगर हम बात करें तो भूमि के मालिकाना हक के लिए अर्थात कि स्वामित्व के बारे में इतने अलग अलग कंसेप्ट, इतने अलग अलग जानकारियां हमको मिलती है कि किसी एक निष्कर्ष पर पहुंचना बहुत मुश्किल है, एक निष्कर्ष पर नहीं पहुंचा जा सकता। हमें व्यक्तिगत, पारिवारिक और इन्हीं के साथ साथ में शाही स्वामित्व के संदर्भ मिलते हैं। मतलब समझिए, सभी विचारधाराओं में किसी विचारधारा में व्यक्तिगत और पारिवारिक भूमि का स्वामित्व मिलता है, किसी में शाही का मिलता है, शाही स्वामित्व मतलब कि राज्य के स्वामित्व वाली भूमिका के विचार मिलते हैं, तो कहीं कहीं पर दोनों के एक साथ मिल जाते हैं। तो इन सब उलझे हुए विचारों के कारण हम किसी एक स्पष्ट निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सकते, अर्थात कि ये नहीं कह सकते कि क्या जमीन पूरी तरह से राजा के अंडर में थी या फिर जमीन पूरी तरह से निजी स्वामित्व में हुआ करती थी या फिर दोनों की मिक्स हुआ करती थी। निश्चित रूप से हम कुछ भी नहीं कह सकते। क्लियर है? तो प्राचीन समय में भूमि जो है ज्यादातर उपहार में दी गई थी। प्राचीन समय में ये तो आपने भी सुना होगा कि राजाओं के यहाँ पर जब भी कोई कार्य होता था, है ना, कोई यज्ञ होते थे तो वो दान किया करते थे, या कोई भी बड़ी कुछ भी कार्य होता था राजाओं के यहाँ पर, तो वो जो है उसका मूल्य देने की अपेक्षा भूमि को दान दिया करते थे। क्लियर है? और यहां तक कि कुछ राजा तो ऐसे भी थे जो अपने सैनिकों को भी उसकी सैलरी के बदले में उसे भूमि का एक टुकड़ा दिया करते थे। क्लियर है? तो इसलिए कहा गया कि प्राचीन समय में भूमि ज्यादातर उपहार में दी गई थी और हमें जमीन खरीदने और बेचने के बारे में हालांकि कोई जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। भूमि की अदला बदली की अगर बात करें तो सिर्फ उपहार में भेंट स्वरूप देना, इसका उल्लेख तो मिला है, इसकी जानकारी तो प्राप्त हुई है, लेकिन इसकी जानकारी हमें कहीं से भी प्राप्त नहीं हुई है कि किसी ने जमीन किसी को बेची और किसी ने उससे खरीदी। आमतौर पर शासकों या निजी व्यक्तियों द्वारा ब्राह्मणों या मंदिरों को अनुदान दिया जाता था भूमि के रूप में, है ना। राजा भी देते थे और निजी व्यक्ति भी देते थे, ब्राह्मणों और मंदिरों को जो है दान दिया करते थे जमीनों को। अब चूंकि जब अगर राजा और निजी लोग दोनों ही भूमि का दान किया करते थे, इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि प्राचीन समय में भूमि पर राजाओं के साथ साथ निजी स्वामित्व वाली जमीन भी, भूमि भी हुआ करती थी। इसका तात्पर्य यह हुआ कि जहां कुछ भूमि निजी व्यक्तियों या समुदाय के स्वामित्व में थी, वहीं कुछ भूमि जो है राज्य के स्वामित्व में भी थी। क्लियर है? तो यही आपका फाइनल होगा भूमि के बारे में, भूमि के को लेकर के जो प्राचीन अवधारणाएं थी वो, है ना। तो ये सब प्राचीन जो धारणाएं थी उन सबको देखने के बाद में हमें निष्कर्ष यही प्राप्त होता है, यही निष्कर्ष प्राप्त होता है कि भूमि उपहार भेंट उपहार स्वरूप दी जाती थी, राजा के द्वारा भी और जनता के अर्थात कि निजी लोगों के द्वारा भी।
अब जब निजी लोग भी अगर भूमि को उपहार में दे रहे हैं, इसका मतलब उस भूमि पर उनका मालिकाना हक था। इसलिए हम निश्चित रूप से यह तो कह सकते हैं कि प्राचीन समय में कुछ भूमि पर निजी लोगों का स्वामित्व हुआ करता था, वहीं कुछ भूमि पर राजा का भी स्वामित्व हुआ करता था। क्लियर है दोस्तों यहां तक का? कोई तो डाउट नहीं है ना? देखिए यार, स्मूथ चल रही क्लास और स्मूथ ही चलना चाहिए, बस कहानी है, समझते चलिएगा, ठीक है ना। चलिए अब इसके सेकंड पॉइंट पर बात करते हैं। अभी हमने देखी जमीन है ना, भूमि संबंधी क्या अवधारणा थी, और अब हम बात करेंगे कि वनों को लेकर के क्या अवधारणा रही है प्राचीन भारत में। और ये वन वाला कंसेप्ट ना थोड़ा बहुत आप जो है पर्यावरण वाले सेशन में पढ़ चुके हैं, है ना। चलिए, तो प्राचीन भारतीय सभ्यता की दोस्तों अगर हम बात करें, अगर देखिए वन को अगर हमें केंद्र में रखना है ना, वन को अगर केंद्र में रखना है तो दोस्तों वन हमारे प्राचीन भारतीय जीवन के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहे हैं, जीवनदायी रहे हैं, ये समझिए। चाहे वो सभ्यता की बात करें या फिर हम अपने अध्यात्म की बात करें, दोनों का की ही शुरुआत जो हुई है ना, वो वनों से ही हुई है प्राचीन भारत में। क्यों? क्योंकि सभ्यता और अध्यात्म की शुरुआत कहां से हुई थी दोस्तों? आश्रमों से हुई थी। और आश्रम कहां पर स्थापित किए जाते थे? वनों में स्थापित किए जाते थे, है ना। और इन्हीं वनों में स्थित आश्रमों से ही भारतीय शिक्षा दीक्षा की का कार्य पूरा होता था। शिक्षा कहां पर प्राप्त होती थी? आश्रमों से, जो कि वनों में स्थापित होते थे। और इस शिक्षा के अलावा राज्य का शासन की जो नीतियां निर्धारित होती थी ना, नीतियां जो बनती थी ना, जो योजनाएं बनती थी शासन की, राज्य की, राज्य चलाने की जो नीतियां बनती थी, वो राजा नहीं बनाते थे, बल्कि आश्रमों के यही ज्ञाता, यही विद्वान बनाया करते थे जो आश्रमों में निवास करते थे। तो इसलिए कहा गया है कि जो भारत, प्राचीन भारतीय जो आश्रम थे, जो वनों में स्थित थे, वो आश्रम प्राचीन भारत की शिक्षा दीक्षा और राज्य की नीति के केंद्र माने जाते थे, नीति बनाने वाले केंद्र माने जाते थे। वृक्ष, पर्वत, झरने, पशु पक्षी, नदी और भी कई सभी जो प्राकृतिक तत्व रहे हैं, वो भारतीय परिवेश में ईश्वर का रूप माना गया है। एकमात्र भारत ही ऐसा है, ध्यान दीजिएगा, वृक्ष हो चाहे पर्वत, झरने, पशु, मतलब कि जितने भी प्राकृतिक तत्व हैं, उन सभी को, उन सभी को ईश्वर का रूप भारत में माना गया है। ये मानव और कल खानों, कल कारखानों के द्वारा जो दूषित वायु छोड़ी जाती है ना, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ी जाती है, उसको प्राण वायु कहलाने वाली ऑक्सीजन में परिवर्तित करके हमें एक नया जीवन, प्रतिदिन नया जीवन प्रदान करते हैं ये वन, समझ रहे हैं ना। तो बदलकर सृष्टि के समस्त जीवों को जीवन प्रदान करते हैं। भारतीय शास्त्रों में वृक्षों के पूजन हेतु विधान निर्धारित है। वृक्षों के पूजन के लिए विधान किए गए भारतीय शास्त्रों में। उसका कारण क्या है दोस्तों? देखिए, धर्म के साथ उनको जोड़ दिया गया है, धर्म के साथ वृक्षों की पूजा पाठ को जोड़ दिया गया है, लेकिन वास्तविक जो कारण उसका रहा था, जो वैज्ञानिक कारण रहा है, वो कारण रहा था कि इन वृक्षों की जो है सुरक्षा की जा सके, इन वृक्षों को कटने से बचाया जा सके।
जब धार्मिक भावनाओं के साथ जोड़ दिया जाएगा तो वृक्षों का कटाव रोका जा सकता है। तो वृक्षों के समाप्त होने को रोकने के लिए ही जो है इनके इनके पूजन का विधान प्रारंभ किया गया। वृक्षों के इस देवत्व को प्रतिपादित करते हुए श्री कृष्ण ने भी कहा था कि स्थावर हिमालय, स्थावर हिमालय मतलब कि जो भी स्थित वस्तुएं हैं उनमें हिमालय और जो वृक्ष हैं उनमें पीपल, मैं स्वयं हूं। क्या कहा कृष्ण ने? कृष्ण ने अपने आप को हिमालय और पीपल का वृक्ष कहा है। तो कृष्ण ने यह कथन कहकर के वृक्षों का महत्व बढ़ा दिया है भारतीय संस्कृति में, वृक्षों का महत्व बढ़ा दिया है भारतीय संस्कृति में। और आज भी दोस्तों अगर आपको संस्कृति की थोड़ी बहुत भी समझ होगी ना, तो आप इतना जरूर जानते होंगे कि आज भी भारतीय संस्कृति में पीपल के वृक्ष को काटना महापाप समझा जाता है। पीपल की एक डाल को काटना अर्थात कि अपने पुत्र की हत्या कर देने के समान माना जाता है। अगर आपको संस्कृति का ज्ञान थोड़ा बहुत भी होगा तो आप ये तथ्य अवश्य जानते होंगे, है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों, इस प्रकार से वृक्षों को वृक्षों को भारतीय संस्कृति में पूजनीय बना करके पूजनीय बना करके इनको सुरक्षा प्रदान की गई थी। हमारी प्राचीन सभ्यता में वृक्षों को सजीव माना गया है। कैसा सजीव? जीता जागता, जैसा कि हम हैं, है ना, श्वास लेने वाला, श्वसन क्रिया जिसके अंतर्गत होती है। ये कब? हजारों साल पहले प्राचीन सभ्यता में ही इसको सजीव माना गया था वृक्षों को, और जीवनदायी माना गया था, जो हमें जीवन प्रदान करते हैं ऑक्सीजन के रूप में। और जब ये कहानी आगे बढ़ी और आधुनिक समय में आई और विज्ञान डेवलप हुआ, तो विज्ञान ने भी यही बात को रिपीट किया कि जी हां, वृक्ष जो है सजीव है और प्राणदायी है। क्लियर है, ऑक्सीजन हमको देते हैं। और ये बात प्राचीन ग्रंथों में ऑलरेडी लिखित रूप में है। प्राचीन काल में पर्यावरण की सुरक्षा के लिए भी अच्छा खासा प्रबंध किया गया था। उन पेड़ों और पौधों को जो मानव कल्याण के लिए सबसे ज्यादा उपयोगी थे उनको पूजनीय बना दिया गया था। पूजनीय बना करके धार्मिक आस्था के साथ जोड़ दिया गया, जैसे कि तुलसी का पौधा, पीपल का पेड़, नीम का पेड़, बरगद का पेड़, आम का पेड़। समझ पा रहे ना? तो ये सारे जो पेड़ जो पेड़ और पौधे हैं, तुलसी का जैसे पौधा है, बाकी सब ये पेड़ है, है ना। कंफ्यूज मत होइएगा, गन्ने के खेत को ना जंगल मत बोल दीजिए आप लोग, गन्ने के, ठीक है ना। तो गेहूं के पौधे को पेड़ बोलना ज्यादा उचित नहीं होगा। तो तुलसी का पौधा, बाकी सब पीपल, नीम, बरगद और आम, ये सब पेड़ है। इनको धार्मिक आस्था के साथ जोड़ करके इनको सुरक्षा प्रदान की गई थी प्राचीन भारतीय सभ्यता में। इस प्रकार से प्राचीन भारत में वनों को महत्व, वनों के महत्व को धार्मिक आस्था के साथ जोड़ करके उनको सुरक्षा प्रदान करते हुए उन्हें अत्यधिक महत्व दिया गया। और वही धारणा दोस्तों आज वर्तमान में भी हिंदू संस्कृति में उसी प्रकार से उसको अप्लाई किया जाता है, आज भी एक्सेप्ट किया जाता है।
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट है हमारा कृषि संबंधी क्या अवधारणा है। अब चूंकि देखिए कृषि संबंधी अवधारणा और भूमि संबंधी अवधारणा अब दोनों आपस में टकराएगी, दोनों मैच होगी, है ना, दोनों मैच होगी। कृषि कहां की जाएगी? भूमि पर की जाएगी। और भूमि पर तो आपको मैं पहले बता चुका हूं कि भूमि पर कुछ भूमि निजी हाथों में थी, निजी व्यक्तियों के पास हुआ करती थी, और कुछ भूमि राजाओं के पास हुआ करती थी। क्लियर है? अब हाँ ये सही है कि राजा के पास एक बड़ी स्तर में, एक बड़े क्षेत्र में भूमि हुआ करती थी। अब बड़े क्षेत्र की भूमि होगी राजा के पास में, तो वो कृषि जो है राजा किससे करवाएगा दोस्तों? जो मजदूर किसानों से करवाएगा, है ना, मजदूर किसानों से करवाएगा एक निश्चित वेतन दे करके। क्लियर है ना? तो प्राचीन भारत में कृषि, कृषि प्राचीन भारत की अगर बात करें तो कृषि हमारा सबसे मुख्य आधार कृषि ही था, और इसीलिए लोग, अधिकतम लोग जो है ना गांवों में ही निवास किया करते थे। आज कृषि का, आज कृषि का जो है ट्रेंड बहुत कम हो चुका है। हर कोई व्यक्ति किसान नहीं बनना चाहता, सब बनना चाहेगा लेकिन कोई भी इंसान, आज कोई भी व्यक्ति किसान नहीं बनना चाहता। पढ़ लिख कर बाबू बनना चाहता है, किसान नहीं बनना चाहता। जबकि आज अगर वास्तविक रूप से देखा जाए ना तो सबसे बड़ा जो पद है वो किसान का ही है, किसान का ही सबसे बड़ा पद है, क्योंकि वही इस पूरी दुनिया का संरक्षण कर रहा है। अगर वो अपना कार्य रोक दे तो बताइए मुझे, मनुष्य तो मनुष्य, मेरे ख्याल से जो जीव जंतु है ना वो भी जीवित नहीं रह पाएंगे, क्योंकि आज अधिकतम जीव जंतु जो है ना वो मानव जाति पर निर्भर हो चुके हैं। सोच के देखिएगा कभी, है ना। तो उस समय में, प्राचीन समय में हमारा मुख्य आधार क्या थी दोस्तों? कृषि ही हुआ करती थी, और इसीलिए अधिकतर जो लोग थे ना वो गांवों में ही निवास किया करते थे और एक स्वस्थ जीवन, एक ऊर्जावान जीवन जिया करते थे। राजा के पास चूंकि भूमि का बड़ा हिस्सा हुआ करता था, है ना, और अंतिम जो स्वामित्व होता था जमीन का वो राजा ही दावा करता था। राजा ये दावा करता था कि जमीन का अंतिम स्वामित्व होगा वो राजा का ही होगा। भूमि के अधिकांश छोटे-छोटे हिस्से हुआ करते थे जो निजी हाथों में थे, जो भूमि निजी हाथों में थी उसके छोटे-छोटे हिस्सा हुआ करते थे, और राजा के पास जो भूमि थी वो बड़ी आकार में हुआ करती थी, बड़ी भूमि हुआ करती थी, बड़ा भाग था भूमि का राजा के पास में। और इस भूमि पर जो है ना, उस भूमि पर राजा एक निश्चित भुगतान देकर के मजदूरों से खेती करवाया करता था। जैसे जैसे भूमि पर फिर दबाव बढ़ने लगा लोगों का भूमि पर, क्योंकि सभी लोग उस समय गांवों में ही निवास किया करते थे। अब गांवों में सब लोग निवास किया करते, जनसंख्या तुरंत रूप, निरंतर रूप से बढ़ती जा रही थी। तो उस जमीन पर जैसे जैसे भार बढ़ने लगा, लोगों का दबाव बढ़ने लगा, दबाव मतलब समझते हैं ना, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोग इकट्ठे हो गए जमीन पर दबाव पर, नहीं, वो उस दबाव की बात नहीं कर रहे हैं। क्षेत्रफल के अनुसार जनसंख्या का, जनसंख्या का आकार है ना, क्षेत्रफल के अनुसार कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जो क्षेत्रफल की भूमि है, जो कृषि योग्य भूमि है, वो वहां पर रहने वालों के भरण पोषण करने में योग्य ना हो, सक्षम ना हो, है ना। तो अगर सक्षम नहीं होगी, जनसंख्या ज्यादा बढ़ जाए और इतनी पैदावार ना हो, इतनी फसल ना हो, तो कहेंगे कि उस जमीन पर जो है ना लोगों का भार दबाव बढ़ रहा है।
तो संभवतः आगे चलकर के भूमि पर लोगों का दबाव बढ़ने लगा और इसी कारण से उपनिवेशकरण की नीति अपनाई जाने लगी। उपनिवेशकरण की नीति का मतलब क्या हुआ दोस्तों? दूसरी जमीन पर कब्जा करना, दूसरी जमीन पर कब्जा करना। हाँ, ऐसा था उस समय जनसंख्या इतनी नहीं थी कि किसी और की जमीन पर कब्जा किया जा रहा नहीं, बल्कि जंगलों को साफ करके और उस भूमि को कृषि योग्य बनाया जाना, है ना। जंगलों की कटाई करके निरंतर रूप से फिर आगे चल के जंगल करते गए और कृषि योग्य भूमि डेवलप होती चली गई, बनती चली गई, है ना। तो हम जातक की कहानियों से सीखते भी हैं, हम जातक की कहानियों से सीखते भी हैं कि आबादी वाले गांवों के किसान जो है जंगलों को काटते थे। जिस गांव में किसानों की आबादी ज्यादा हो जाती थी वो लोग जंगल को काट करके उसे अपने खेती के योग्य बनाया करते थे। ऐसे उदाहरण है जहां पूरे गांव को सामूहिक रूप से स्थानांतरित कर दिया गया। कहां पर? जातक की कहानियों में ही ऐसे उदाहरण है जहां पर पूरे गांव के गांव को ही जगह छोड़ने के लिए कह दिया जाता है। क्यों? क्योंकि कलेक्टरों को टैक्स नहीं दे पाते थे, कलेक्टरों को कर नहीं दे पाते थे। जो गांव कलेक्टरों को कर नहीं दे पाते थे ना, उन्हें कह दिया जाता था भैया गांव छोड़ लीजिए आप, अपने लिए कोई नई भूमि की व्यवस्था करो आप। तो फिर वो जंगल की कटाव करते थे, उस भूमि को कृषि योग्य बनाए बनाते थे, फिर धीरे धीरे जो है वहां पर भी भार बढ़ने लगता था। इस प्रकार से कृषि योग्य भूमि भी जो है ना, हालांकि काफी लंबे समय तक इसका प्रचलन चला। उस समय की जो कृषि योग्य भूमि थी या जो कृषि की जाती थी, अब कृषि के लिए सिंचाई तो बहुत आवश्यक है, है ना। तो हालांकि यह सत्य है कि उस समय की जो कृषि थी ना, वो उसकी सिंचाई की व्यवस्था बारिश पर निर्भर थी। किस पर? बारिश पर निर्भर थी। लेकिन उस समय में भी खेतों में पानी देने के लिए कुछ अलग से योजनाएं बनाई गई थी, जैसे नहरें, नहरों से पानी लेकर आना, नदियों की सहायता से, या कुछ कृत्रिम जलाशय जैसे कि तालाबों का निर्माण करना। तो ऐसे जलाशय भी बनाए गए थे प्राचीन समय में भी, जिसके माध्यम से कृषि के लिए सिंचाई व्यवस्था की जाती थी, सिंचाई की जाती थी। हालांकि प्राचीन काल के अधिकांश सिंचाई कार्य अब जो है गायब हो चुके हैं, अब वो सिंचाई कार्य अब नहीं बचे हैं। लेकिन ये कहा जा सकता है कि प्राचीन भारत में महत्वपूर्ण सिंचाई कार्य किए गए थे, महत्वपूर्ण सिंचाई कार्य किए गए थे। प्राचीन भारत की प्रमुख फसलों की अगर हम बात करें, प्राचीन भारत की फसलों की बात करें तो कई प्रकार की फसलें दोस्तों हुआ करती, जैसे कि गेहूं, जौ, चावल, बाजरा, गन्ना, शीशम, मटर, फलियां, मसूर की बड़ी किस्म, ये सब हुआ करते थे, है ना। वहीं अगर बात करें तो कौन सी फसल कहां पर लगती थी, तो जौ और गेहूं की फसल दोस्तों उत्तर भारत में हुआ करती थी या ठंडे प्रदेशों में हुआ करती थी, जहां पर ठंडे स्थान हुआ करते थे। वहीं चावल की खेती ऐसे क्षेत्रों में हुआ करती थी जहां बारिश जरूरत से आवश्यकता से ज्यादा होती हो, जहां पर अधिकतम उस भूमि पर पानी भरा रहता हो, है ना। वहीं इसके अपोजिट विपरीत अगर बात करें बाजरे की खेती, तो बाजरे की खेती ऐसे स्थानों पर हुआ करती थी जो जिस भूमि पर चावल नहीं उगाए जा सके। दक्षिण भारत की बात करें तो विशेष रूप से केरल में दोस्तों मसाले मसालों के कारण केरल बहुत प्रसिद्ध था।
और इन्हीं मसालों की सुगंध जो है ना यूरोप में इंग्लैंड तक पहुंची और इंग्लैंड ने जो है हमारे ऊपर कब्जा जमाया था। समझ रहे ना, इतने शानदार मसाले थे कि इनकी खुशबू इंग्लैंड तक पहुंच गई थी, यूरोप तक पहुंच गई थी, ठीक है ना। तो केरल में बड़ी संख्या में मसाले जैसे कि काली मिर्च, इलायची, अदरक, दालचीनी, ये सब इस प्रकार के सभी प्रकार के सभी किस्म के मसाले जो है केरल में हुआ करते थे, जो बड़ी मात्रा में यूरोप निर्यात भी किए जा, किए जाते थे, यूरोप भी बेचे जाते थे। दक्षिण में इसके अलावा चंदन के पेड़, बड़े बड़े पेड़ हुआ करते थे। वो चंदन की लकड़ी, पुष्पा भाव की पिक्चर तो आपने देखी होगी, है ना, पुष्पा है ना, पुष्पा द राइज, तो उसमें दक्षिण भारत की पिक्चर है, वो साउथ पिक्चर है ना, दक्षिण भारत की पिक्चर है, और उसमें चंदन की तस्करी करते हुए बताया गया है उस विलन को, है ना। तो पेड़ों की, है ना, पेड़ जो चंदन के पेड़, बड़े बड़े पेड़ हुआ करते हैं जो बहुत ही सुगंधित होते हैं और बेशकीमती होते हैं, बेशकीमती होते हैं, जिनकी तस्करी की जाती है विदेशों में। और प्राचीन समय में भी लगभग ये जो है इसी प्रकार से बेशकीमती हुआ करते थे। इसके अलावा हिमालय की तलहटी में, हिमालय की तलहटी में जो है केसर, केसर उगाया जाता था। कपास की बात करें तो कपड़े की एक प्रमुख फसल है कपास, है ना, और जो कि मध्य भारत में की जाती है अधिकतम। और हिमालय, पश्चिम हिमालय की बात करें तो वहां अंगूर, बादाम, अखरोट जैसी महत्वपूर्ण फसलें उगाई जाती है। इस प्रकार से, इस प्रकार से दोस्तों ये प्राचीन समय में भी ये फसलों के इस प्रकार का ग्राफ है। प्राचीन समय का है ये, आधुनिक समय का नहीं बताया मैंने, प्राचीन समय का। प्राचीन समय में इतने प्रकार की फसलें उगाई जाती थी, याद रखिएगा। क्लियर है? चलिए तो दोस्तों इसके साथ में, इसके साथ में अब जो नेक्स्ट सेशन होगा हमारा, नेक्स्ट सेशन जो होगा वो कल सेम टाइम पर होगा। फिलहाल दो सेशन मात्र आपके बचे हुए हैं, कंटिन्यू ही करेंगे सेशन, अब कोई गैप नहीं होगा और फटाफट जो है दो सेशन के बाद में इसको कंप्लीट कर लिया जाएगा। उसके बाद में आप कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा कि इस टाइम पर मॉर्निंग में नौ बजे आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं BA 1st year में, है ना। जिस सब्जेक्ट पर मैक्सिमम कमेंट मेरे पास आएगी उस सब्जेक्ट को मैं स्टार्ट कर दूंगा यहां पर। लेकिन याद रहे आज कल, है ना, दो दिन आपके पास में है, जब तक ये सेशन चल रहा है दो दिन आपके पास में कमेंट करने के लिए है। चाहे आप यूट्यूब पर यही कमेंट कीजिए, है ना, लाइव के लाइव चैटिंग में कमेंट किया करें, या फिर डायरेक्टली कमेंट करें, या व्हाट्सएप पर कमेंट करें, या टेलीग्राम पर कमेंट, कहीं पर भी कमेंट करें, बस कमेंट कीजिए, सब्जेक्ट का नाम लिखिए, अपना नाम लिखिए और सब्जेक्ट का नाम लिखिए। क्लियर है? चलिए, थैंक यू सो मच दोस्तों, थैंक यू एंड तक बने रहने के लिए और इस प्रकार सपोर्ट करने के लिए। इसी प्रकार अगर आपका सपोर्ट बना रहा तो बीए तो क्या, हम बीएससी और बीकॉम को भी अब साथ में कवर करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले डोंट वरी, बीए के ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट पहले कवर करेंगे, उसके बाद में बीए, बीएससी और बीकॉम को भी इसी प्लेटफॉर्म पर कुछ अन्य लोगों की सहायता से जो है इसी प्लेटफॉर्म पर हम स्टार्ट करने का प्रयास कर रहे हैं, कर रहे हैं, सोच रहे हैं, अभी प्लानिंग चल रही है, लेकिन इसमें आवश्यक है ना आप लोगों का सपोर्ट बना रहना। अगर आप लोगों का सपोर्ट बना रहा तो बिल्कुल लेकर के आएंगे, है ना, और फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस नहीं, कोई चार्जेस नहीं होगा, ना आज है ना कल होगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन दोस्तों। Thank you, thank you so much.